हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोग को LCM and HCF के टाइल्स वाले प्रश्नों को कराऊंगा, पूरी बारीकी से सिखाऊंगा मैं दोस्तों, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग आज के। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है हम लोग के पास, एक कमरा 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबा तथा 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़ा है, इसके फर्श में कम से कम कितनी वर्गाकार टाइलें लगेंगी। तो देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन में हमेशा बड़े से बड़ा टाइल्स हम लोग लेते हैं, ठीक है ना। ये दिया हुआ रहे या नहीं दिया हुआ रहे, किसी किसी क्वेश्चन में लिखा रहता है, किसी में नहीं रहता है। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों को पूरी बारीकी से पूरी अच्छी तरह समझाऊंगा। आप लोगों का पाँच से सात मिनट समय लूँगा मैं। तो देखते हैं क्वेश्चन को। देखिए सबसे पहले इससे हम लोग को एक चीज़ देखना होगा कि एक फॉर्मेट में कर लें, तो आपको पता होगा कि एक मीटर में दोस्तों होता है सौ सेंटीमीटर, ठीक है। तो उस हिसाब से पंद्रह मीटर में हो जाएगा पंद्रह सौ सेंटीमीटर और प्लस सत्रह सेंटीमीटर, मतलब कि अगर लंबाई का बात किया जाए तो लंबाई टोटल हो जाएगा पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर, ठीक है। और चौड़ाई बात किया जाए इसका तो नौ मीटर मतलब नौ सौ और दो, तो नौ सौ दो सेंटीमीटर ये चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम लोग को दोनों का HCF निकाल लेना है। सबसे पहला काम HCF ऑफ पंद्रह सौ सत्रह एंड क्या है हमारे पास नौ सौ दो, तो इस दोनों का HCF निकालेंगे अगर हम लोग, तो देखिए कैसे निकलता है दोस्तों HCF. पूरी बेसिक से आप लोग को पूरी बारीकी से दिखा दिखा रहा हूँ दोस्तों, देखिए बना के। तो नौ सौ दो है और एक क्या हम लोग के पास है, एक है पंद्रह सौ सत्रह, तो इससे एक बार में ही कटेगा नौ सौ दो, ठीक है ना। माइनस करने पे हम लोग के पास क्या बच जाएगा, देखिए यहाँ पे बचेगा दोस्तों पाँच, ठीक है, एक एक है, और ये पंद्रह में नौ चला जाएगा तो दोस्तों बचेगा छः, ऊपर से ये नौ सौ दो यहाँ पे आ जाएगा। अब नौ सौ दो आ गया यहाँ, फिर से एक बार में ही कटेगा तो ये नौ सौ सॉरी छः सौ पंद्रह, फिर से माइनस हो जाएगा ये, तो छः सौ पंद्रह माइनस करेंगे तो देखिए बारह में पाँच तो दोस्तों बचेगा सात, नौ में एक तो ये आठ, और आठ में छः तो दो। अभी छः सौ पंद्रह फिर से यहाँ पे आ जाएगा। अब हम लोग इसको दो बार में यहाँ पे काट सकते हैं, तो दो बार में देखिए काटेंगे जब तो हो जाएगा सतासी अट्ठासी छप्पन संतावन पाँच सौ चौहत्तर हो जाएगा, ठीक है, फाइव सेवन फोर। माइनस करेंगे दोस्तों हम लोग इसको तो हम लोग के पास आ जाएगा यहाँ पे पाँच में चार एक, ग्यारह में सात तो चार, फोर्टी वन, ऊपर से आ जाएगा टू एट सेवन, ठीक है। इकतालीस से देखिए अब ये दोस्तों सात बार में कट जाता है पूरा, टू एट सेवन जो है ये कंप्लीटली कट जाएगा, मतलब HCF क्या आया 41। तो ध्यान दीजिएगा HCF आया दोस्तों 41। क्लियर है यहाँ तक। अब जो है क्या निकालना है हम लोगों को, कितनी वर्गाकार, तो टाइल की संख्या बराबर कैसे लिखेंगे, फर्श का क्षेत्रफल बटा एक टाइल का क्षेत्रफल, एक टाइल का क्षेत्रफल, ठीक है। तो फर्श का क्षेत्रफल देखिए, क्योंकि फर्श लंबा और चौड़ा है ना दोस्तों, तो फर्श कुछ इस प्रकार का होगा, इस प्रकार का लंबाई और चौड़ाई है उसमें, लेकिन जो टाइल्स लग रहा है वो वर्गाकार है, इस प्रकार का, सब उसका साइज बराबर होगा। तो ये कितना लग रहा है ये पूछ रहा है। तो ऊपर वाला के लिए क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, लंबाई गुना चौड़ाई, मतलब कि 1517 गुना 902, लेकिन नीचे में वही 41 इंटू फोर्टी वन होगा। इस 41 से इस 1517 को काटेंगे दोस्तों हम लोग, तो ये कट जाएगा 37, और इससे इसको काटेंगे तो इकतालीस दूनी बिरासी, और फिर इकतालीस दूना हो जाएगा दोस्तों बिरासी, बाईस बार में कट जाएगा ये। जब दोनों को इंटू कर देंगे तो हम लोग के पास मिलेगा 814। तो टोटल टाइल्स का संख्या यहाँ पे हो जाएगा 814। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन देखिए बारीकी से समझाया हूँ आप लोगों को, बेसिक से एकदम अच्छी तरह समझ में आएगा, और इस बात का मैं गारंटी देता हूँ दोस्तों कि ये क्वेश्चन फिर आप लोग कभी नहीं भूलिएगा। देखिए क्वेश्चन समझ में आ गया है तो आपके लिए ये देखिए क्वेश्चन है दोस्तों प्रैक्टिस के लिए, इस प्रैक्टिस को क्वेश्चन कीजिए और इस क्वेश्चन का जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए। एक और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए एक आयताकार कमरे की लंबाई 13 मीटर और तिरसठ सेंटीमीटर है तथा चौड़ाई 6 मीटर 11 सेंटीमीटर है। इसके फर्श में बड़ी से बड़ी कम से कम कितनी वर्गाकार टाइलें लगेंगी? देखिए इस क्वेश्चन में बोल दिया है हम लोगों को, ठीक है, ये बड़ी से बड़ी। तो जैसा पहले क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा, बताया था मैंने कि ये बोले या ना बोले दोस्तों आपको वो लेके चलना होता है बड़ा से बड़ा, क्योंकि छोटा छोटा तो बहुत छोटा हम लोग लगा सकते हैं ना वहाँ पे। तो वही काम करना है हम लोग को। सबसे पहले क्या कर लेंगे, HCF, ध्यान दीजिएगा HCF ऑफ, अब देख चुके हैं कि 13 मीटर मतलब कितना, 1300, तो कितना हो जाएगा HCF ऑफ 1300 और ये तिरसठ सेंटीमीटर में, ठीक है ना, एक फॉर्मेट में चेंज कर लिए, ये 600 और इधर 11, तो कितना हो जाएगा दोस्तों 611। इसका HCF निकाल लेंगे, जल्दी से निकाल लेते हैं। तो 611 और तेरह सौ तिरसठ का HCF देखिए क्या होता है, तो छः दूनी होता है बारह, सौ बाईस, तीन में दो तो एक, छः में दो तो चार, तीन में दो तो एक, वन फोर्टी वन आता है दोस्तों। अब ये छः सौ ग्यारह यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है ना, छः सौ ग्यारह यहाँ पे आ जाएगा। अब छः सौ ग्यारह देखिए एक सौ इकतालीस जो है चौदह चौके छप्पन, चार बार में कट सकता है, छप्पन और चार, ग्यारह में चार तो दोस्तों सात बचता है, ठीक है। दस में यहाँ पे देखिए छः चला जाएगा तो बचता है हम लोग के पास, सॉरी दस, हाँ दस में छः चला जाएगा तो बच जाएगा फोर, ऊपर से आ जाएगा वन फोर वन। अब सैंतालीस से देखिए दोस्तों कट जाता है, ये आपके पास थ्री बार में कट जाएगा पूरा, तो इसका HCF क्या आया फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन। फिर से हम लोग को टाइल का संख्या निकालना है तो क्या वही चीज़ करना होगा, फर्श जो है हम लोगों का, कभी-कभी दीवार भी दे सकता है ये, तो जो चीज़ रहेगा उसका क्षेत्रफल निकाल देना है आपको, लेकिन नीचे में एक टाइल का संख्या ध्यान रखिएगा, सॉरी एक टाइल का क्षेत्रफल, एक टाइल का क्षेत्रफल। तो अब देखना है हम लोग के पास क्या क्या है, फर्श कैसा था तो तेरह सौ तिरसठ, चलिए नीचे कर लेते हैं, तेरह सौ तिरसठ इंटू छः सौ ग्यारह और HCF जो आया था उसी का टाइल लेना है हम लोगों का, मतलब कि forty seven into forty seven, forty seven से देखिए तेरह सौ तिरसठ जो है कट जाएगा दोस्तों दो बार में सैंतालीस दो, और फिर कटेगा हम लोगों का, अ, नौ बार में, ठीक है, ये उनतीस है, और सैंतालीस से ये कट जाएगा एक और तीन बार में, दोनों को गुना करेंगे जब दोस्तों उनतीस गुना तेरह, तो उनतीस गुना तेरह करने पे हम लोग को मिलेगा थ्री सेवेंटी सेवन, तीन सौ सतहत्तर, मतलब कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों अब जो भी डाउट होगा आप लोगों का वो इस क्वेश्चन के बाद आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। ये एक और क्वेश्चन है आपके लिए, आपके प्रैक्टिस के लिए है दोस्तों, प्रैक्टिस करें और आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन आपको कैसा लगा, समझ में अगर आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और इस चैनल में अगर पहली बार आए दोस्तों तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी प्रकार के नए नए वीडियो पाने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आप सभी का।